नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। संसद की गरिमा गिराने का काम वर्तमान विपक्ष जितनी तेजी से कर रहा है, जिस तरह से कर रहा है, उसके रोज़ नए प्रतिमान बन रहे हैं। आज जो कुछ संसद परिसर में हुआ वो अभूतपूर्व है। अभूतपूर्व मतलब इस तरह का दृश्य आज तक कभी देखने को नहीं मिला, कभी देखने की कल्पना भी शायद किसी किसी ने नहीं की होगी। आपने छात्र संघ के आंदोलन देखे होंगे, छात्र संघ के नेताओं के, के, के जो है बयान और उन, उन, उनके जो है एक्शंस देखे होंगे। विश्वविद्यालय के खिलाफ आंदोलन हो रहा हो वाइस चांसलर के खिलाफ, तो वाइस चांसलर के खिलाफ नारेबाजी, भाषणबाजी, ये सब सुना होगा, देखा होगा। लेकिन मुझे मुझे याद नहीं आता, कम से कम आपको भी अपनी याददाश्त पर बहुत ज़ोर डालना पड़ेगा ये याद करने के लिए कि क्या कभी छात्र संघ के नेताओं ने अपने विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर का मजाक उड़ाया, माखौल उड़ाया, उनकी हंसी उड़ाई। इस तरह का कोई वाकया हुआ क्या? उनका विरोध किया होगा, उनके खिलाफ नारेबाजी की होगी, ये सब किया होगा, लेकिन उनका मजाक उड़ाया हो, क्योंकि मजाक व्यक्ति का नहीं होता है। अगर कोई बड़े पद पर बैठा है, संवैधानिक पद पर बैठा है, तो आप उस पद का मजाक उड़ाते हैं। आज संसद परिसर में वही हुआ। आज 41 और सांसदों को निलंबित कर दिया गया सत्र के बाकी समय के लिए। 92 बानवे सदस्य पहले निलंबित हो चुके हैं दोनों सदनों के मिला के। अब आप सवाल यह है कि क्यों हो रहा है और क्या पहली बार हो रहा है? इतनी बड़ी संख्या में ये ये, ये संख्या सबसे बड़ी है। इससे पहले जो सबसे बड़ी संख्या थी वो 1989 में, मार्च 1989 में जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और इंदिरा गांधी की हत्या की जांच के लिए बनी बने ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट टेबल की गई सदन में, तब हंगामा हुआ था। तब तिरसठ सदस्यों को, विपक्ष के तिरसठ सदस्यों को निलंबित किया गया था सदन के बाकी समय के लिए। आपको याद होगा कि उस समय सदन में विपक्षी सदस्यों की संख्या बहुत ही कम थी, आज से भी कम थी। कांग्रेस जो है चुनाव में दो उन्नीस सौ चौरासी के 404 सीटें जीती थी, बाद में बाई इलेक्शन में कुछ सीटें जीती, 412 सीटें हुई और उसके बाद नंबर दो की पार्टी थी ऑल इंडिया द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, जो कांग्रेस की सहयोगी पार्टी थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि विपक्ष के सदस्यों की संख्या कितनी थी।
फिर भी वो विपक्ष ज़्यादा प्रभावी था, हावी था। सरकार पर 412 सदस्यों वाली पार्टी की सरकार पर हावी था वो विपक्ष। आज का विपक्ष जो है पूरी तरह से निष्प्रभावी है। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई नैरेटिव नहीं है, कोई मुद्दा नहीं है, कोई विमर्श नहीं है। तो पहले बात करते हैं आज जो जो संसद परिसर में हुआ। संसद परिसर में जब सदन की कार्यवाही स्थगित हो गई दोपहर तक के लिए, तो सीढ़ियों पर बैठकर एक मॉक जो है पार्लियामेंट चलाई कुछ सदस्यों ने, और उसमें ज़्यादातर सीनियर पार्लियामेंटेरियंस थे। टीएमसी के लोकसभा सदस्य कल्याण बनर्जी अपने को उन्होंने सभापति की भूमिका में पेश किया और सभापति का मखौल उड़ाया, उनकी नकल की, उनका मजाक उड़ाया और इस पर बाकी सदस्य हंस रहे थे। और कांग्रेस पार्टी के सर्वे सर्वा सर्वोच्च नेता राहुल गांधी इसका वीडियो बना रहे थे। अब आप इस तरह के दृश्य जो है, मुझे लगता है कि छात्र संघ आंदोलन में भी शायद ही देखने को मिले आपको, लेकिन संसद परिसर में ये घटना हुई। और मैं इसका जिक्र इसलिए कह रहा हूँ कि ये ये बात ये नहीं है कि जगदीप धनखड़ के खिलाफ क्या कहा गया। जगदीप धनखड़ व्यक्ति का सवाल नहीं है। जगदीप धनखड़ राज्यसभा के सभापति हैं और देश के उपराष्ट्रपति भी हैं, एक संवैधानिक पद पर हैं। जब आप संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति का इस तरह से मजाक उड़ाते हैं, उस उसके खिलाफ इस तरह की हल्की बातें करते हैं, तो दरअसल आप ये बताने की कोशिश करते हैं कि आपका संवैधानिक संस्थाओं में पर कोई विश्वास नहीं है। आप संवैधानिक संस्थाओं पर बैठे व्यक्तियों को या इन संवैधानिक संस्थाओं को ही गंभीरता से नहीं लेते। तो स्पीकर की बात न सुनना, ये सस्पेंशन क्यों हुए? सस्पेंशन इसलिए हुए कि सभी ने मिलकर ऑल पार्टी मीटिंग में ये तय हुआ कि सदन के अंदर प्ले कार्ड लेकर नहीं आएंगे, अध्यक्ष के आसन के निकट नहीं आएंगे, नारेबाजी नहीं करेंगे। लेकिन ये सब किया जा रहा है पिछले कई दिनों से। प्ले कार्ड लेकर आ रहे हैं सदस्य, नारेबाजी कर रहे हैं। आज तो अध्यक्ष के आसन पर चढ़ने की भी कोशिश की गई। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए, इस तरह की हरकत कब करते हैं लोग, इस तरह की उच्छृंखलता, इस इस तरह के नियमों के विरुद्ध जाकर जो है इस तरह का प्रदर्शन कब करते हैं? जब आपका काम पक्ष कमज़ोर होता है, जब आपके पास मुद्दा नहीं होता है।
संसद की सुरक्षा में सेंध लगी, गंभीर मामला है। इसकी डेढ़ साल से योजना बन रही थी। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि मामला कितना गंभीर है। और ये कई स्टेट से जुड़ा हुआ है, किसी एक राज्य का भी मामला नहीं है। इस पर लोकसभा अध्यक्ष ने अब बयान दिया, जांच की कमेटी बना दी। जांच कमेटी की जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है वो सदस्यों के सामने पेश कर दी और जितनी तीनों जो जांच एजेंसियां हैं, राष्ट्रीय जांच एजेंसियां हैं, उनको इस जांच में शामिल किया। लेकिन विपक्ष अड़ा हुआ है किस बात पर कि गृह मंत्री सदन में बयान दे। मैं व्यक्तिगत रूप से मानता हूं इस मांग में विपक्ष की कोई कोई कमी, कोई खामी नहीं है। अगर गृह मंत्री के बयान की मांग करता है विपक्ष तो उन्हें देना चाहिए था, लेकिन उनका बयान लोकसभा अध्यक्ष से पहले नहीं हो सकता है इस मामले, क्योंकि संसद परिसर की सुरक्षा का जिम्मा लोकसभा अध्यक्ष का होता है। लोकसभा अध्यक्ष ही उस बारे में कोई अंतिम फैसला ले सकते हैं, कोई अंतिम बात कह सकते हैं। सरकार बाद में आती है, वो बयान तभी दे सकते हैं जब इसके लिए स्पीकर उनको निर्देशित करें। तो आप कह सकते हैं कि जो कि दोनों सरकारी पार्टी के सदस्य हैं इसलिए जो मिली भगत है, ये सब आरोप आप लगाएं तो ये बात बनती है। लेकिन आज जो किया है विपक्षी सदस्यों ने, जिस तरह से उपसभापति और देश के उपराष्ट्रपति का मजाक उड़ाया है, माखौल बनाया है, उससे उन्होंने अपना पक्ष और कमज़ोर कर लिया है, क्योंकि उनके पास कोई मुद्दा है नहीं। देखिए, इस संसद का ये आखिरी सत्र है, पूर्ण सत्र कह सकते हैं, क्योंकि जनवरी के आखिर में जो बजट सत्र होगा वो वो वोट ऑन अकाउंट होगा, वो बड़ा संक्षिप्त सत्र होगा। उसके बाद चुनाव में चले जाएंगे। पिछली बार 2019 में चुनाव की अधिसूचना 10 मार्च को जारी हुई थी, इस बार भी उसी के आसपास एक दो दिन आगे पीछे जारी हो सकती है। तो अब चुनाव में जाने से पहले ये आखिरी पूर्ण सत्र था जिसका फ़ायदा विपक्ष उठा सकता था। और प्रधानमंत्री ने सत्र के शुरू में ही आगाह किया था कि ये तीन राज्यों में जो हार हुई है, करारी हार हुई है विपक्ष की, कहा उसकी खींच जो है सदन में मत उतारिएगा, और वही हो रहा है। दरअसल उस हार के बाद कांग्रेस पार्टी को समझ में नहीं आ रहा है कि वो करे क्या, वो मुद्दा कौन सा बनाए। जो मुद्दा उसने इन तीन राज्यों के चुनाव में बनाया वो मुद्दा उसका चला नहीं, जनता ने रिजेक्ट कर दिया, मतदाता ने पूरी तरह से अस्वीकार कर दिया। अब उनके पास कोई नया मुद्दा है नहीं। तो राहुल गांधी ने आज जो व्यवहार किया है, जिस तरह से वो इस पूरी प्रक्रिया में जो उपसभापति का मजाक उड़ाने की प्रक्रिया थी शामिल थे, उसकी वीडियोग्राफी कर रहे थे जिस तरह से अपने मोबाइल से, उस सब से साबित किया है एक बार फिर कि वो इस देश का नेतृत्व करने की योग्यता नहीं रखते।
कांग्रेस पार्टी उनका नेतृत्व तो भले स्वीकार करती रहे, लेकिन बार बार मतदाता संदेश दे रहा है और राहुल गांधी अपने कामों से और अपने कर्मों से इस बात को बार बार साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनमें वो क्षमता, उनमें वो योग्यता नहीं है जो देश का नेतृत्व करने वाले एक नेता में होनी चाहिए। इस तरह की बचकाना हरकत, और वो इस तरह की बचकाना हरकतें पहले भी करते रहे, कोई नई बात नहीं है, लेकिन इतने गंभीर मसले पर, गंभीर मसला संसद की सुरक्षा में सेंध का है, जिसकी योजना बहुत लंबे समय से बन रही थी, यानी ये पूरा सुनियोजित षड्यंत्र था। ऐसा नहीं है कि अचानक कुछ लोग उठे और प्रदर्शन करने के लिए आ गए। तो इसको देखते हुए, और इसमें कौन-कौन शामिल है, इसमें अंदाज़ा ये है कि ऐसे लोग भी शामिल हैं। किस तरह का मुद्दा बनाने की कोशिश हुई उससे समझिए कि इस मुद्दे को सुरक्षा की बजाय राहुल गांधी कह रहे हैं कि देश में महंगाई और बेरोजगारी है, इसलिए ये सुरक्षा में सेंध हुई, ये लोग इसलिए दर्शक दीर्घा से कूदे। अब आप समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरह का विमर्श खड़ा करने की कोशिश हो रही है। उसमें पूरी तरह से नाकाम रहे राहुल गांधी और उनके साथी। तो अब अब उसके बाद जो है उनके पास कुछ कहने को, कुछ बताने को, कुछ बोलने को रहा नहीं। आपको याद होगा कि बोफोर्स के मुद्दे पर जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, उस समय के विपक्ष ने, पूरे विपक्ष ने संसद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। इस विपक्ष में इतनी भी हिम्मत नहीं है, ये भी साहस नहीं है। उनको मालूम है कि ये ये आखिरी पूर्णकालिक सत्र है और उन, उन, उनका जो व्यवहार है वो एक तरह से सदन को चलने नहीं देना चाहते। आप सदन को अगर चलने नहीं देना चाहते तो आप सदन में हैं क्यों? सवाल यह है कि इस मामले को बहुत ज़्यादा गंभीरता से लिया जाना चाहिए। अगर Uttar Pradesh की 1993 की घटना को आप याद करें, जब विधानसभा में माइक तोड़कर उनको रॉकेट बनाकर फेंका गया, चलाया गया, खून खराबा हुआ, लोगों के सर फूटे और मारपीट हुई, उस समय अगर जिन सदस्यों ने ये सब काम किया था, ये कुकृत्य किया था, उनकी सदस्यता रद्द कर दी जाती और उनके चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी जाती, तो शायद उसके बाद इस तरह की घटनाएं न होती। लेकिन उसके बाद से लगातार जारी है। उसको एक आदर्श के रूप में पेश किया गया कि कितना प्रभावी, और, और वो काम विपक्ष ने नहीं किया था, वो काम सत्तारूढ़ दल, उस समय जो सपा और बसपा की सरकार थी, सत्तारूढ़ दल के सदस्यों ने किया था। उसके बाद से लगातार इस बात की मांग की जाती रही है, इस बात की ज़रूरत महसूस की जाती रही है कि सदन में सदस्यों का व्यवहार संयमित हो, इसके लिए नियम बने, कायदे बने। जब ये नियम कायदे बने थे संसद को चलाने के, तब ये अपेक्षा नहीं थी कि माननीय सदस्य इस तरह का आचरण कर सकते हैं। अब ये बात स्टैब्लिश हो चुकी है, सिद्ध हो चुकी है कि आप माननीय सदस्यों से इस तरह के अच्छे आचरण की उम्मीद हमेशा नहीं कर सकते।
तो ऐसे में नियम बनना चाहिए। मेरा तो सुझाव यह है कि ऐसे सांसदों को चिन्हित किया जाना चाहिए और उनकी संसद की सदस्यता अगर पूरी तरह से नहीं तो कुछ समय के लिए ज़रूर निलंबित कर दी जानी चाहिए, खारिज कर दी जानी चाहिए या उसको ट्रंकेट करना, कर कर देना चाहिए, उसको कम कर देना चाहिए। चार महीने के लिए, छः महीने के लिए, आठ महीने के लिए कोई भी समय सीमा तय की जा सकती है कि इतने समय तक ये सदस्य नहीं रहेंगे। इनको जो लाभ मिलते हैं सदस्य के, जो जो भत्ते मिलते हैं, वेतन मिलता है, वो नहीं मिलेगा। जब तक इस तरह का कोई गंभीर कदम नहीं उठाया जाएगा, संसद का इसी तरह से दुरुपयोग होता रहेगा। देखिए, हुआ क्या है कि संसद को सड़क में बदल दिया गया है। जो व्यवहार सड़क पर होता है या होना चाहिए शायद वो भी सड़क पर भी, भी इस तरह का व्यवहार अपेक्षित न हो, वो व्यवहार सदन में हो रहा है, संसद में हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि विपक्ष के पास बोलने के लिए कुछ नहीं है, मुद्दा नहीं है। उनके पास किसी गंभीर विषय पर बहस में शामिल होने के लिए कोई तर्क, कोई तथ्य नहीं है। तो इस वजह से वो लगातार इस तरह का आचरण करते हैं कि सदन चलने ही ना पाए, हंगामा ही खबर बने। वो क्या बोल रहे हैं, किस गंभीर विषय पर क्या कानून बन रहा है, उसमें उनकी क्या राय है, ये बताने, ये कहने की बजाय वो लगातार हंगामा करके सदन की कार्यवाही को बाधित करना और जो जो विधायी कार्य हैं उनको रोकने की कोशिश करना, यही मकसद हो गया है। तो वो एक तरह से ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि संसद की ज़रूरत ही नहीं है। तो वो संसद की प्रासंगिकता पर, उसकी ज़रूरत पर ही सवाल उठा रहे हैं। और जो लोग देख रहे हैं देश में, वो समझ रहे हैं कि ये ये सब जो है कोई कोई किसी अधिकार की लड़ाई के लिए, अन्याय के खिलाफ लड़ाई के लिए या गरीबों के हक की लड़ाई के लिए नहीं हो रहा है, ये सिर्फ पब्लिसिटी के लिए हो रहा है। और पब्लिसिटी के लिए अगर आप संसदीय संस्थाओं की गरिमा को गिराते हैं तो दरअसल आप जनतंत्र की गरिमा को कम करते हैं। आप जनतंत्र के विरोध में खड़े हैं, ऐसा मानने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। तो विपक्ष का जो आचरण है, ख़ास तौर से आज के आचरण की बात करूंगा मैं, वो बहुत ही निंदनीय है। और इसमें एक खलनायक के रूप में उभर कर कल्याण बनर्जी और राहुल गांधी सामने आए। राहुल गांधी की बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि वो देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी, दूसरी राष्ट्रीय पार्टी के नेता हैं और उनकी महत्वाकांक्षा है इस देश का प्रधानमंत्री बनने की। जो इस देश का प्रधानमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा रखता हो, उसका आचरण भी उसी के अनुरूप होना चाहिए, जो कि राहुल गांधी का नहीं है।
तो कांग्रेस पार्टी को और कांग्रेस पार्टी के सहयोगी दलों को, समर्थक दलों को सोचना चाहिए कि ऐसे नेता के साथ अगर वो चुनाव में उतरने जा रहे हैं तो जनता का किस तरह का समर्थन मिलेगा। जनता तो बार बार जो है, मतदाता बार बार संदेश दे रहा है, न कांग्रेस पार्टी सुनने को तैयार है, न उसके सहयोगी दल सुनने को तैयार हैं। तो 2024 में भी जनता इससे बड़ा, जो 19 में दिया था मैंडेट, जनादेश दिया था, उससे बड़ा देने वाली है। ये बड़ा साफ दिखाई दे रहा है आज से ही। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।